अब आप एक बात मुझे बताईए एक मुसल्मान का बेटा इस देश के अंदर एक फिल्म के अंदर बजरंगी भाईजान का रोल अदा करता है ये इस देश की खूब जूरती है आपने देखा होगा कि सल्मान खान एक मूवी बनाते हैं जिसमें वो एक हिंदू का किरदार अ अदा करते हैं तो यह हमारे देश की खूबसूरती है तब तो जो एक्टिव बाइकाट गाएंगा तब तो नहीं बोल रहे थे उन मुद्दों से देश की जंता का ध्यान हटाने के लिए पठान फिल्म हो या कोई आमिर खान की फिल्म हो उसको और जो फिल्म है इनको मुद अंदर मोधी भारत छोड़िये तो मोधी जी भारत छोड़ देंगे बताइए मैं कहता हूं कि इस देश की गोधी मीडिया के दलाल पत्रकार भारत छोड़े मुझे भी बोलता हूं और लिख भी आउँगा कल कहें तो आप फोड़ेंगे ब्रामन नहीं हो मैं आपको एक ची सबसे पहले अगर कोई भी फिलम आज की डेट में अगर देश में आती है तो इसको सबसे पहले भारत के जनता पार्टी के नेताओं को और इनके अपू जपू जितने भी हैं गुड़ू पुड़ू जितने भी हैं इन सब को बिठाल कर दिखा दी जाए अंदभक्तों को ताकि ये खुश रहें और अगर इनको समझ में आया तो फिलम को पारित किया जाए वरना नहीं किया जाए महंगाई पर कोई चर्चा नहीं है महंगाई पर एक्टिव गैंग बिल्कुल जीरो रहती है बेरोजगारी पर एक्टिव गैंग बिल्कुल जीरो रहती है महिलाओं के साथ में बलतकार हो जाए एक्टिव गैंग बिल्कुल जीरो रहती है क्योंकि केंदर के अंदर नरेंदर मोदी एंड हेकड़ी जो है वो बंद हो जाती है लेकिन फिल्मों पर अब आप एक बात मुझे बताईए सेंसर बोर्ड फिर ऐसी फिल्मों को पारीती क्यों करता है सबसे पहला सवाल च्या अब देश जो है वो फिल्मों के नाम पर ही लड़ेगा क्या यह बताईए आप मुझे दूसरी बात अभी हाली के कुछ दिन पहले जब सारुक खान मावैश्टनों के दर्सन करने के लिए गए देखा ना आपने उन्होंने मावैश्टनों के दर्सन भी किये आप सभी ने देखा होगा उम्रा करने के बाद में जब वहां से आए तो आप एक बात मुझे बताईए कि कोई पर फिलम आती है बहुत सारी फिलम हैं अगर आप देखे कि बहुत सारी फिलम जो और भी बनी हुए हैं उन इंग्लीश मूवी के अंदर भी जो है वहा की हीरोई ने उन्होंने औरेंज के लिटर का ड्रेस पेंड रखा है तो आप उन्हें भी कलेम करी है उनका भी जोचगारी, मुद्दा ये महंगाई, मुद्दा ये नहीं है कि सारुकान के अगाट, अब आप एक बात मुझे बताईए, एक मुसल्मान का बेटा इस देश के अंदर, एक फिल्म के अंदर बजरंगी भाईजान का रोल अदा करता है, ये इस देश की खूबशूरती है, इस देश की खूबशूरती है, तब तो जो एक टिव बाईकार्ट यांगा तब तो नहीं बोल रहे थे, तब क्यों नहीं बोले ये, भाई हिंदू का भी तो आस्था है, अब बताईए, आपको ये वली ड्रेस पहनना है, आपको ये वली ड्रेस पहननी है, और दूसरी बा जो फिल्म है, ये पारित हो रही है, ये थोड़ी चलेगा इस देश के अंदर, ये तो सिर्फ मैं आपको बताता हूँ, देश के अंदर मुद्दे बहुत बड़े-बड़े हैं, ऐसे-इसे मुद्दे हैं, एक सहनसील वाले मुद्दे हैं, ऐसे मुद्दे जिनों का इकाट करेंगे, तो क्या उसके घर में रोटीन ही पकेगी, ये पताए ना, सारुक खान ने थोड़ी मुवी बनाई है, भया, मुवी तो जिस प्रोडूसर ने बनाई, जिस डारेक्टर ने बनाई है, आप उससे सवाल करिए, तो आप जो है उस प्रोडूसर चे और डारेक प्रोडूसर ने बनाई है, बताए आप मुझे, देश की वित्रमंतरी भारत चोड़ेंगे, बताए, मैं कहता हूँ कि इस देश की गोधी मीडिया के दलाल पत्रकार भारत चोड़ें, मूसे भी बोलता हूँ और लिख भी आउँगा कल कहें तो, आप चोड़ेंगे, मौय किसी एक व्यक्ती की लाइन पूरे देश की लाइन हो सकती है, ये बताए आप मुझे, आरे सोच क्या देखे, सुनी सुनी सुनी, अर्नव गोस्वामी की तरह हल्ला करना बंद करिये, जैसे वो प्रदी वो भंडारी जो है न, इवी चैनल पर किस परकार के आप सब्दों का इस्तेमाल करता है, सोच सोच के चक्कर में कहीं आप कुछ और ना निकाल दे मुझे, इसलिए अपनी सोच को अंदर रखी आप, ठीक है न, वो आपने देखा हुआ किस परकार से गालिये भी देते हैं, ये लोग लाइसंस लेकर गालिया बगते हैं, इनको लाइसंस मिला जो इनके मुँ में आता हूँ वक्ते चले जाते हैं, अब मेरी बास सुरिए, मैं आपको बतातू, जवाला लहनी उनिविश्टी के आपने बाद करी, जेन्यू की जो आपने बाद करी, दिवार के उपर अगर कोई भी व्यक्ति ये लिख देगा कि ब्रहमनों भारत तो किसी के बाप की अउकात नहीं कि कोई किसी को इस देश सके यह देśl जितना ब्रहमनों का है, उतना ही शुद्रों का भी यह उतना बहर्चो का भी, फिक्रों का भी है, यह देश सभी का है यह हिंदू-Мुस्लिम, शिक, किसाई, आदीवासी, डलित-शूद्र, बैस सभी क यह बहा देश है यह और किसी एक व्यक्ति के बोड पर लाइन लिखने से जिवार पर कोई सब्सक्राइब आप ब्रहामन हो लेकिन अंग्रेज भारत छोड़ो सुना था आपने लेकिन ब्रहामन बहारत चोड़ो सुनके कैसा लग रहा आपको मेरी बात तो सुनेजिए मेरी ब बताए नो मुँझे है mı बताई न आप मुझे यहांपर सभी धर्म सभी जाती हें लोग है कोई चाहता यह क्या? कोई नी चाहता सब चाहते हैं कि सब भाई आपस में मिलजूलकर एक साथ रहे लेकिन ये जो हाथ में एक सटेना आपका ये भापू ले सकता हूं यह जो आप मेरे हाथ में भॉंपू देख रहे हैं यह पूरी कलेश की जड़े यह इस देश के अंदर लेकर सड़कों पर निकला जाता है इस इंडिया गेट के पास से हम आपको लाइब कवरेज दिखा रहे हैं इसी भॉपू की वज़े से लोग आपको जान रहे हैं आप सुनने का काम करेंगे इसे आप भॉपू कैसे कर सकते हैं और बिकाओ चैनल है, मबानी अडानी के चैनल है जितने नैस्तन चैनल आप देखते हैं, सरकार के हाथों बिके हुए ठीके न यह सारे भॊपूarna है, इनका मुद्दा हिंदू-मूसलमान का होता है कभी ज्यान-बापी मजीद होता है कभी मंदिर होता है कभी इनका जो मुद्दा जो एजेंडा जो होता है वो हिंदू मुसल्मान होता है क्या कभी इन चैनलों को आपने सिक्षा के नाम पर स्वास्थ के नाम पर महंगाई और बेरोजगारी के नाम पर बहस करते हुए देखा है आपने